AMI organic का IPO एक सितंबर से खुल चुका है और यह IPO तीन सितंबर को क्लोज हो जाएगा। IPO का जो साइज़ निर्धारित किया गया है ये पाँच सौ उनसत्तर करोड़ रुपए का तय किया गया है। इस वीडियो के माध्यम से आपको करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम के आधार पर एनालिसिस करके बताया जाएगा कि इस IPO में हमको अप्लाई करना चाहिए या इस IPO से को हमको अवॉइड करना चाहिए। इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। साथ ही इस वीडियो में आपको यह जानकारी भी बताई जाएगी कि जिन लोगों को IPO का ALLOTMENT नहीं मिल पाता है वह लोग IPO में कैसे पैसा बन सकते हैं, उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो के आगे बढ़ते हैं और करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम को जानने की कोशिश करते हैं कि यह IPO किस प्रीमियम पे लिस्ट होगा और हमको इसमें कितना मुनाफा बन सकता है। AMI ORGANIC IPO का करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम इस समय 130 का चल रहा है, जो कि 2 सितंबर 2021 को यह भाव देखने को मिल रहा है। तो यह IPO का जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम है 130 है। इस प्रीमियम के साथ हम देखते हैं कि यह IPO की लिस्टिंग प्रीमियम क्या बनती है और यह IPO किस प्रीमियम पर लिस्ट होने की संभावनाएँ हमको नज़र आती है। किसी भी IPO की लिस्टिंग प्रीमियम निकालने का एक सिंपल सा फार्मूला होता है। IPO का जो प्राइस बैंड चल रहा है उसमें हम करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम का टोटल कर देते हैं, मतलब कि उसका योग कर देते हैं, तो जो भी टोटल निकल के आता है वह IPO की लिस्टिंग प्रीमियम बन जाती है। जैसे कि इस IPO का जो प्राइस बैंड है ये 603 से 610 रुपये का है और इसका जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है ये 130 का है। तो इस हिसाब से देख सकते हैं कि इस IPO का लोअर प्राइस बैंड पे 733 और अपर प्राइस बैंड पे 740 का इसका प्रीमियम निकल के आता है। मतलब कि यह IPO हमको 733 से 740 रुपये के आसपास हमको हो, लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। IPO में एप्लीकेशन लगाते हैं तो हमारा कितना प्रॉफिट होगा, तो इसका एक सिंपल सा फार्मूला है। इसमें जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम होता है और इसका जो लॉट साइज़ होता है दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं तो जो भी टोटल निकल के आता है वह हमारा प्रॉफिट हो जाता है। तो इस IPO का जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम है ये 130 का है और इसका जो लॉट साइज़ है ये 24 शेयर्स का है। तो दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा जो टोटल निकल के आता है ये तीन हज़ार एक सौ बीस रुपये का निकल के आता है। आ, मतलब कि इस IPO में हमको तीन हज़ार एक सौ बीस रुपये का प्रॉफिट हमको बनता हुआ नजर आता है। दोस्तों, करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम जो है ये डे बाय डे चेंज होता रहता है, ये मार्केट की सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। अभी मार्केट की सिचुएशन काफ़ी शानदार है, मार्केट अभी पॉजिटिव डायरेक्शन में है, तो इस समय अभी IPO हमको एक तीन हज़ार एक सौ बीस रुपये के प्रॉफिट में नज़र आता है। अगर मार्केट की सिचुएशन ख़राब होती है तो यह IPO का करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम हमको गिरता हुआ भी दिखाई दे सकता है और अगर मार्केट की सिचुएशन ऐसी ही रहती है तो ग्रे मार्केट प्रीमियम हमको बढ़ता हुआ भी दिखाई दे सकता है। IPO में बहुत से लोग अप्लाई करते हैं पैसा कमाने के लिए, लेकिन IPO में अगर हमको ALLOTMENT ना मिले तो हमको निराशा ही हाथ लगती है। इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हमने IPO ALLOTMENT का एक वीडियो बनाया हुआ है जो कि काफ़ी शानदार है और काफ़ी यूज़फुल है। इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी शानदार प्रॉफिट देखने को मिला है। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में लगी हुई है, आप ये वीडियो देखते हैं तो आपको इसमें पता चलेगा कि अगर हमको IPO का ALLOTMENT नहीं मिलता है और हम IPO में पैसा कमाना चाहते हैं तो हमको किस तरह से पैसा बन सकता है और कैसे हम प्रॉफिट निकाल सकते हैं। इसमें पूरा प्रूफ के साथ यह वीडियो बताया गया है और बहुत से IPOs के ऊपर इस फार्मूले को अप्लाई किया गया है, उसके बाद जो रिजल्ट निकला है वह रिजल्ट के बिहाफ पे ही हमने यह फार्मूले को डिज़ाइन किया है, बताया है कि हम इसमें किस प्रकार से इन्वेस्टमेंट करके शानदार पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपके एजुकेशन के लिए बनाया गया है, इसमें किसी भी व्यक्ति को पैसा लगाने की इसमें राय नहीं दी जाती है, क्योंकि स्टॉक मार्केट जोखिम के अधीन है। फिर भी हमने काफ़ी एनालिसिस करके इस वीडियो को, इस फार्मूले को बनाया हुआ है। आप अगर इस वीडियो के माध्यम से अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो पहले आप सही तरीके से इस फार्मूले को देखिए और आप देखिए कि इसमें हमारा वास्तव में हमको प्रॉफिट होता हुआ बनता हुआ नज़र आता है, तो भी आप किसी भी IPO में इन्वेस्टमेंट कीजिए। अदरवाइज़ आप अपने एनालिसिस के माध्यम से इस फार्मूले को देखकर पैसा लगा सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो और ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि फ्यूचर में शेयर बाजार से संबंधित ऐसी ही जानकारी आपको मिल सके। Thanks thanks for joining. बने रहिए stockbiz के साथ।